हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं deepak kumar स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel gurukul Point में। और आज दोस्तों सामान्य हिंदी में मैं एक छोटा सा ट्रिक लेके आया हूं। और अगर मैं पहले ही बोल दे रहा हूं, अगर ये वीडियो आपको पसंद नहीं आएगा तो फिर मैं कभी भी इस चैनल पे रस नहीं कभी पढ़ाऊंगा, ठीक है। और रस का इतना छोटा सा ट्रिक लाया हूं कि उस ट्रिक से आप रस के सभी रसों के अस्थाई भाव और रसों की परिभाषा मात्र और मात्र दो से तीन मिनट में पूरा याद करा दूंगा। और अगर आप चाहते हैं कि दो से तीन मिनट में आप सभी रसों का अस्थाई भाव और परिभाषा जीवन भर ना भूलें तो ये वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पे आप पढ़े होंगे ना चौपाई, रामचरितमानस में तुलसीदास जी ने लिखा है ना, मंगल भवन अमंगल हारी, कबहु सुदशरथ अजर बिहारी। तो बस ऐसे ही मैंने चार लाइन का चौपाई बनाया है। आप इसी को उसी के लय में गा सकते हैं और याद कर लीजिए। और जीवन भर रसों का स्थायी भाव कभी भी आपको परीक्षा में गलत नहीं होगा। कैसे, देखिए यहां पे देखिए मैं लिखा हूं यहां पे दोस्तों, करुण हास्य सिंगार मिलकर वीर भयानक शांत बना। उसी लय में आप गा सकते हैं जिस चौपाई को मैंने अभी गाया है। शोक हास्य रति के उत्साह से भय भी निर्वेद बना। अद्भुत रौद्र विभत्स के कारण नौ रसों का सम्मान बना। विस्मय क्रोध की जुगुप्सा से रसों का स्थायी भाव बना। अब आप सोचेंगे सर कैसे हो गया। देखो ये चार लाइन का कविता अगर आपने ये चौपाई याद कर लिया तो जीवन में कभी भी किसी एग्जाम में अगर किसी भी रस का स्थायी भाव पूछ दिया तो कभी गलत नहीं होगा। कैसे, यहां देखो मैंने लिखा है करुण, तो करुण का अस्थाई भाव क्या होता है, शोक होता है। बात समझ गए। यहां मैंने लिखा है हास्य रस, तो हास्य का अस्थाई भाव क्या होता है, हास्य होता है, विनोद का भाव उत्पन्न हो। यहां मैंने लिखा है सिंगार, तो सिंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है, रति होता है। फिर आगे मैंने लिखा है वीर रस, तो वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है, उत्साह होता है। अब ये नीचे वाली लाइन देखते जाइएगा, ये सब उसके अस्थाई भाव हैं। यहां पे मैंने लिखा है भयानक रस, तो भयानक रस का अस्थाई भाव क्या होता है, भय होता है। यहां मैंने लिखा है शांत रस, तो शांत रस का अस्थाई भाव क्या होता है, निर्वेद होता है, जब बिल्कुल मन क्या हो जाए, शांत हो जाए।
फिर आगे यहाँ पे अद्भुत रस लिखे हैं, तो अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या होता है? विस्मय होता है। होता है कि नहीं होता है? अब यहां मैंने लिखा है रौद्र रस, तो रौद्र रस का स्थायी भाव क्या होता है? क्रोध होता है। यहां मैंने लिखा है बीभत्स रस, तो बीभत्स रस का स्थायी भाव क्या होता है? जुगुप्सा होता है। और मैं यहां पे लिख दिया हूं नौ रस, मुख्य रूप से जो है नौ रस माने गए हैं, ठीक है। और नौ रसों का ये आप इससे ये जान जाएंगे कि रस कितने प्रकार के होते हैं, नौ प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो यहां रसों का अस्थाई भाव बनाइए। सब जो है अंतिम लाइन, दूसरी लाइन यानी दूसरा लाइन अस्थाई भाव है और पहला और तीसरा लाइन जो है रसों का नाम है। तो है ना मजेदार ट्रिक, चौपाई याद कर लीजिए। और ये चार लाइन की चौपाई तो बिल्कुल याद कर लीजिए, जीवन में कभी भूलेगा नहीं। अब यहां कुछ और इसके फैक्ट देख लीजिए। यहां पे रसों की संख्या पूछ दे तो रसों सबसे पहले जान लीजिए कि रस की उत्पत्ति जो था वो किनके द्वारा हुआ था? भरत मुनि के द्वारा हुआ था, ठीक है। ये तो ट्रिक हो गया, लेकिन और भी क्वेश्चन पूछ दे तो गलत ना होने पाए। भरत मुनि ने सबसे पहले नाट्य शास्त्र में रस का उल्लेख किया है, अभी आगे उसके बारे में पढ़ेंगे। भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या आठ है, ठीक है। और यहां पे तीन जो रस हैं, तीन रस वो कौन कौन से हैं? तीन वो रस हैं, अद्भुत रस ये बाद में जोड़ा गया है, और अगला जोड़ा गया वात्सल्य रस और भक्ति रस। ये दोनों जो रस हैं ये श्रृंगार रस के उपभेद माने जाते हैं, मतलब ये श्रृंगार रस से निकले हुए हैं। तो वैसे अगर पूछ दे तो ग्यारह रस हैं, भरत मुनि के द्वारा पूछ दे तो आठ रस हैं। कौन बाद में जोड़े गए हैं? अद्भुत रस, वात्सल्य रस और भक्ति रस। समझ में आ गई बात? चलिए, तो ये आपको याद हो जाएगा ना, चौपाई याद कर लीजिए और उसी चौपाई से ये सारा आपका रसों का स्थायी भाव हमेशा के लिए याद हो जाएगा। समझ में आ गई बात? अब यहां पे आते हैं, यहां देखिए, अब परिभाषा याद करना हो, ग्यारहों रस की परिभाषा आपको याद करना हो तो कैसे याद करेंगे? मात्र दो मिनट में याद कर लेंगे। कैसे? भरत मुनि ने एक ट्रिक दिया था नाट्य शास्त्र में, दिया था विभावा नुभाव व्यभिचारी संयोगा दृश्य निष्पत्ति।
कहेंगे सर इतना बड़ा सूत्र कैसे याद होगा? अगर ये सूत्र आपने याद कर लिया तो ग्यारहों रसों की परिभाषा आप जीवन में कभी भूलेंगे नहीं। और याद अगर करना हो तो इसको तोड़ के याद करिए। विभावा यहां से तोड़ दीजिए, नुभाव, व्यभिचारी, संयोगा, दृश्य, निष्पत्ति, ऐसे याद कर लीजिए। कहेंगे सर ये क्या है? बस इसी को समझ लीजिए। आपको करना क्या है, इन्हीं से याद करना है। विभावानुभाव, व्यभिचारी, संयोगा, दृश्य, निष्पत्ति, यानी भाव, विभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की उत्पत्ति होती है। समझ में आ गई बात? नहीं समझ में आ रही है? अभी आ जाएगा। देखिए करना क्या है, आप एक चीज ऐसे लिख दीजिए, जब डैश नामक, ठीक है, नामक क्या कर देंगे, अस्थाई भाव, अस्थाई भाव बट्टे, इसको क्या कर देंगे, इसको कर देंगे अस्थाई भाव और यहां कर देंगे रस, ठीक है, इतना लिख लेंगे। से, ठीक है, क्या लिखेंगे, से विभाव, फिर लिखेंगे अनुभाव और फिर लिखेंगे व्यभिचारी और यहां लिखेंगे भावों के संयोग से। अब फिर यहीं आप लिख दीजिए संयोग से रस डैश, फिर यहां लिख दीजिए अस्थाई भाव। उत्पत्ति होती है। कहेंगे सर ये क्या है? देखो यहां पे अब आपने रख दिया, जैसे मान लीजिए श्रृंगार रस को रख दिया, ठीक है, बात समझ रहे हैं। तो यहां कहेंगे कि जब श्रृंगार नामक रस, अब इसको नहीं लेंगे, अस्थाई भाव नहीं लेंगे, क्योंकि जब यहां रस दे दिया तो हमको अस्थाई भाव निकालना है, मेरी बात समझ रहे हैं। तो यहां पे दो चीज रखेंगे, यहां पे अगर हम अस्थाई भाव रखेंगे तो यहां रस निकालेंगे, और यहां पे अगर रस रखेंगे तो यहां अस्थाई भाव निकालेंगे। कैसे? जब श्रृंगार नामक रस से विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भावों, भावों के संयोग से, अब देखो यहां रस रखे हैं ना, तो जब श्रृंगार नामक रस से रस विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भावों के संयोग से, ठीक है, तो श्रृंगार रस, अब यहां पे आपने श्रृंगार रस का पढ़ा है ना, रति, यहां पे लिख देंगे रति और यहां पे हो जाएगा नामक, रति नामक अस्थाई भाव की उत्पत्ति होती है। रति नामक अस्थाई भाव इधर लिख दीजिए, अस्थाई भाव की उत्पत्ति होती है और रस यहां लिख दीजिए। ठीक, अब यहां पे श्रृंगार के जगह कोई रख लीजिए, करुण रख लीजिए। तो जब करुण नामक रस विभाव अनुभाव व्यभिचारी भावों के संयोग से शोक नामक अस्थाई भाव की उत्पत्ति होती है। तीसरा रख दीजिए, मान लीजिए वीर रस रख दीजिए, तो इसका उत्साह है, तो लिखेंगे जब वीर नामक रस विभाव अनुभाव व्यभिचारी भावों के संयोग से उत्साह नामक अस्थाई भाव की उत्पत्ति होती है। ग्यारहों रस का रखते चले जाइए, रस ग्यारह रखेंगे अस्थाई भाव निकल जाएगा। अब यहां पे हम अस्थाई भाव रखते हैं, यहां पे यहां श्रृंगार हटा देते हैं। अब हम लिखेंगे जब रति नामक, अब यहां पर हम क्या रखेंगे, इसको काट देंगे, रति नामक अस्थाई भाव विभाव अनुभाव व्यभिचारी भावों के संयोग से, तो रति किसका अस्थाई भाव होता है, तो यहां लिख देंगे श्रृंगार रस की उत्पत्ति होती है। है ना मजेदार? नहीं समझ में आया? वीडियो को फिर से रिवर्स कर लीजिए, अभी समझ में आ जाएगा। मेरा कहने का अर्थ यह है कि रति नामक अस्थाई भाव, अभी ग्यारहों अस्थाई भाव यहां रखेंगे और सेम ऐसे याद कर लेंगे तो यहां पे क्या निकल जाएगा, रस निकल जाएगा। यहां पे ग्यारहों रस रखेंगे, रस का नाम रखेंगे तो यहां अस्थाई भाव निकल जाएगा। मेरी बात समझ में आ गई? तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और gurukul Point का जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि मैं जो भी नया वीडियो पोस्ट करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। जय हिंदी, जय हिंदुस्तान, नमस्कार।